हेलो एवरीवन, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको DUSOL की फाइनल डेट शीट बताने वाला हूं जो आपके december में एग्जाम्स होने वाले हैं और semester 1, semester 3 और semester 5 के लिए ये डेट शीट आपको मैं बताऊंगा। और semester 1 और 2 के लिए आप, सॉरी 1 और 3 के लिए है बेसिकली ये वीडियो। सो, सबसे पहले आप यहाँ पे देखो कि जो सबसे पहला आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो 16 december को होगा और शनिवार को ये एग्ज़ाम होने वाला है आपका। और इसमें सबसे पहले आपका जो डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स 1 है, इसमें कंप्यूटर साइंस का एग्ज़ाम होगा आपका, इकोनॉमिक्स का एग्ज़ाम है, एजुकेशन सब्जेक्ट है जिसके पास इंग्लिश है, हिंदी है, हिस्ट्री है, मैथ्स है, पोल साइंस में आपको अगर आप यहाँ पे सब्जेक्ट के नाम भी देख सकते हो। तो पहला पेपर आपका इन सब्जेक्ट का होने वाला है, ये पहली शिफ्ट रहने वाली है और ये दूसरी शिफ्ट रहने वाली है, ठीक है। टाइमिंग यहाँ पे लिखी हुई है कि क्या यहाँ पे टाइम रहने वाला है और ये शिफ्ट आपकी कौन सी होगी आपके एडमिट कार्ड पे मेंशन होगा। फिर उसके बाद अगला एग्ज़ाम आपका 16 के बाद जो होगा वो 31 december को रहने वाला है। अ, पहले मैं आपको फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए बता देता हूँ, ठीक है, फिर मैं थर्ड सेमेस्टर पे आऊँगा। सो यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर वालों को अगला एग्ज़ाम 6 जनवरी का यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। और ये लैंग्वेज का एग्ज़ाम होगा आपका, एबिलिटी इनहेंसमेंट कोर्स का, और इसके अंदर कईयों के पास ईवीएस सब्जेक्ट भी हो सकता है। सो ये सारे सब्जेक्ट हैं आपके, शिफ्ट की टाइमिंग लिखी हुई है और डेट लिखी हुई है, सब्जेक्ट के नाम आप देख सकते हो जो भी आपके पास है इनमें से। फिर उसके बाद डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स 1B है जो आपका, उसका एग्ज़ाम 13 जनवरी को होगा। सब्जेक्ट का नाम लिखा हुआ है, आप देख लो कि आपका जो सब्जेक्ट है, ठीक है, वो कौन सी डेट को कौन सा है, ये मैं आपको दिखाता जा रहा हूँ। फिर उसके बाद, अ, अगर आगे बढ़ें, एसईसी का जो आपका एग्ज़ाम होगा वो जनवरी 20 को होगा। अभी मैं फर्स्ट सेमेस्टर वालों की डेट शीट दिखाता जा रहा हूँ। सो 20 तारीख को होगा ए सॉरी एसईसी का, और एसईसी में जो सब्जेक्ट्स हैं वो आपके सामने यहाँ पे लिखे हुए हैं। फिर उसके बाद अगला पेपर यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ, आपका डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स 2A या 2B जो भी आपका सब्जेक्ट है वो 27 जनवरी को होगा, और सब्जेक्ट्स के नाम आपके सामने लिखे हुए हैं, ठीक है। जो आपका मेजर माइनर वाला होता है वो आपको पता होगा कि भाई आपका मेजर अगर एंशिएंट सोसाइटी ले रखा है तो वो हिस्ट्री का पेपर आपका 27 जनवरी को होगा। सो इस तरीके से ये आपकी डेट्स चल रही हैं। और उसके बाद वीएसी का जो एग्ज़ाम होगा आपका वो 3 फरवरी को होगा, और मॉर्निंग इवनिंग दोनों शिफ्ट लिखी हुई हैं, ठीक है। फिर जीई का जो आपका एग्ज़ाम है वो 10 फरवरी को होने वाला है, और जो सब्जेक्ट्स के नेम है वो आपके सामने यहाँ पर लिखे हुए हैं। अब मैं आपको semester 3 के जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे जो वीडियो को देख रहे हैं उनको बता देता हूँ कि उनके एग्ज़ाम कब कब होने वाले हैं। तो सबसे पहले जो आपका डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स है जो आपका नॉन मेजर है, ठीक है, और वो सब्जेक्ट का नाम भी यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे हिस्ट्री ऑफ इंडिया ये आपका माइनर है। सो इसका पेपर 31 जनवरी को होने वाला है आपका। फिर उसके बाद आप थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आएँ तो एईसी का जो आपका एग्ज़ाम है वो 7 जनवरी को होने वाला है। फिर उसके बाद अगर मैं आपको बताऊं डिसिप्लिन, सॉरी, उसके बाद अगर मैं आपको बताऊं डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स B3, ये भी आपका नॉन मेजर है, ये 14 जनवरी को आपको इसको एग्ज़ाम देने आपको जाना पड़ेगा, जो भी आपका सब्जेक्ट है इसमें से आप देख लेना।
फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, एसईसी का जो आपका एग्ज़ाम है वो 21 जनवरी का है और एसईसी में जो आपको सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं वो आपके सामने मेंशन है। एंड उसके बाद में discipline specific course A three और बी थ्री या ए और बी आपके उसमें लिखा होगा पेपर डिटेल्स में। सो ये पेपर का नाम भी आप देख सकते हो वैसे तो। सो इसका जो पेपर है 28 जनवरी को होगा आपका पेपर। और उसके बाद अगर मैं आगे बढ़ूं, वीएसी जो आपका सब्जेक्ट है उसका पेपर चार जन चार फरवरी को होगा, मॉर्निंग इवनिंग दोनों शिफ्ट की यहाँ पे टाइमिंग मेंशन है। एंड उसके बाद जीई का जो आपका पेपर है वो 11 फरवरी को होने वाला है, ठीक है। और शिफ्ट दोनों की लिखी हुई है, जीई के सब्जेक्ट्स भी आपके यहाँ पे मेंशन है कौन कौन से पढ़ने हैं। सो ये आपकी ऑफिशियल डेट शीट है जो एसओएल ने दे दी है। I hope आपको ये अच्छी लगी होगी वीडियो। आपको सारी डेट शीट मैंने दिखा दी है, एसओएल की वेबसाइट से ही मैंने ली है। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, आप अगर कुछ पूछना चाहें तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। मेरा यूज़र नेम है आप नॉर्मली सचिन और उसके बाद ये लिख के ओडी सर्च मार सकते हो। सो धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।